बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम the Lahore Garrison School. Lecture number four, class दहम, Islamiat इख्तियारी, पेज नंबर सिक्सटी एट, सिक्सटी नाइन। आज का हमारा टॉपिक है बेटा जिहाद। जिहाद का मतलब है कोशिश करना। जिहाद का लफ्ज़ी मायनी है कोशिश करना, जिसका मतलब ये है कि जो चीज़ अल्लाह की राह पर चलने से रोके उसका पूरी कुव्वत से मुकाबला करना जिहाद कहलाता है। मतलब अल्लाह की राह में मुकाबला करना किसी चीज़ का जिहाद कहलाता है। अब नेक्स्ट देखें बेटा, जिहाद की फ़जीलत बहवाला कुरान और सुन्नत। मतलब जिहाद की फ़जीलत का अंदाज़ा हमें कुरान और सुन्नत से हासिल हो सकता है। हमारे सामने एक आयत है, जैसे कि जिहाद बज़ाहिर तो इस्लाम के अरकान में शामिल नहीं है, लेकिन हकीकतन इन सब की रूह जिहाद ही है। जितने भी हमारे अरकान इस्लाम है ना, उन सब की जो रूह है, जो उनकी जो बेस है, वो सब क्या है, जिहाद ही है। मतलब तमाम अरकान इस्लाम में जिहाद का मूजब ज़रूर छुपा हुआ है कहीं ना कहीं पे। अब बेटा इसकी इनकी मज़ीद एक्सप्लेनेशन की तरफ जाते हैं। आयत है हमारे सामने, बिलाशुबा अल्लाह उन लोगों से प्यार करता है जो उसकी राह में सफ़ बांध कर लड़ते हैं, गोया वो सीसा पिलाई हुई दीवार हैं। मतलब जो पूरे दिल के साथ अल्लाह ताला की राह में जिहाद करते हैं, उनको अल्लाह ताला कहता है कि उन लोगों से, उन लोगों को पसंद फरमाता है। अब हदीस है हमारे पास, कहते हैं कि एक दफ़ा हज़रत अबू ज़र ने, हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी तआला अन्हु ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, कौन सा अमल सबसे बेहतर है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पर ईमान लाना और उसकी राह में जिहाद करना। इसका क्या मतलब है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जिहाद की अहमियत को मद्देनज़र रखा। अब बेटा नेक्स्ट आते हैं जिहाद का मफ़हूम और उसकी आपको फ़जीलत पता चलेगी बहवाला कुरान सुन्नत। इसके अकॉर्डिंग आपके पास जिहाद की जो फ़जीलत और दूसरी हैं उसके अकॉर्डिंग आपको बुक में से बहुत ज़्यादा डाटा मिलेगा। नेक्स्ट अभी देखते हैं जिहाद की इकसाम, जिहाद की किस्में। जिहाद की दो किस्में हैं, जैसे जिहाद बिन नफ्स और जिहाद बिन माल। अब इनको हम अलग अलग एक्सप्लेन करते हैं। जिहाद बिन नफ्स के बारे में पहले हम देखते हैं, यानी जान से जिहाद करना। जान से जिहाद करने वालों को दो किस्म के हालात पेश आते हैं। एक वक्त ऐसा होता है कि जब इन्हें राह हक में अपनी जान पर मुख्तलिफ़ किस्म की तकालीफ बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। वो दुश्मनों के मुकाबले में कमज़ोर होते हैं और दुश्मन उनकी राह हक से, उनको राह हक से हटाने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं, तरह तरह की उनको आजमाइशों में डालते रहते हैं। लेकिन जो मुसलमान होते हैं, जो बाहिम्मत होते हैं, जिन्होंने पुख्ता इरादा किया होता है कि हमने अल्लाह की राह में जिहाद करना ही करना है, वो सब कुछ बर्दाश्त करते हुए अपने मिशन को जारी रखते हैं, वो अपने उस टारगेट को अचीव करने की पूरी कोशिश करते हैं। दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो इन्हें राह हक से हटा सके।
और हक़ की खातिर वो हर किस्म की तकलीफ़ को बर्दाश्त करने, करके अल्लाह ताला की रज़ा खुशनुदी हासिल करने की कोशिश करते हैं और और हासिल कर भी लेते हैं। और दूसरी किस्म के हालात उन्हें उस वक्त पेश आते हैं जब उनमें दुश्मन का मुकाबला करने की ताकत मौजूद होती है और दुश्मन उन्हें सफ़्हा हस्ती से मिटाने की कोशिश करते हुए मैदान जंग के सिवा कोई और सूरत बाकी नहीं रहने देते। ऐसी सूरत में उन्हें जान की बाजी लगाकर अल्लाह ताला के दीन और अपनी जान की हिफाजत करना ज़रूरी होता है। ऐसे ही हालात में जंग की इजाज़त होती है और ऐसे ही हालात में सरहदों पर एक रात गुजारना हज़ारों नमाज़ों और रोज़ों से अफजल होता है। अब आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिहाद की कितनी अहमियत है। और हक की हमायत में तलवार उठाना, मुखालफीन को ताकत के ज़रिए इनके बुरे अज़ाइम से रोकना ज़रूरी होता है। नेक्स्ट है बेटा जहाद बेमाल। जहाद बेमाल की एक्सप्लेनेशन देखें। जहाद बिन नफ्स के बाद जहाद बेमाल का दर्जा है। दुनिया को कोई काम पैसे के बगैर नहीं होता, हम सबको इस बात का पता है। इस्लाम जिसका मिशन तमाम दुनिया में अल्लाह ताला का नाम बुलंद करना और अमन अमान कायम करना है, जानी और माली कुर्बानी के बगैर कैसे चल सकता है। सहाबा कराम रज़ी तआला अन्हु ने जहाँ जहाँ जहाद बिन नफ्स के सिलसिले में बेशुमार रवायात कायम की हैं, वहाँ जहाद बिन माल का भी हक अदा किया है। अल्लाह ताला के दीन की खातिर घर बार छोड़ना और जंग की तैयारी के वक्त घर का तमाम माल, निस्फ़ माल, किसी ने सारा माल ले लिया, किसी ने ले आया, कोई आधा ले आया, कोई ख़ासा हिस्सा अल्लाह की राह में पेश करने के लिए आ गया। तो कहते हैं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम और अहले बैत के ये ये हिस्से में आई है ये खसूसियत कि कोई सहाबा कराम पूरा अपना घर का माल ले आया, जैसे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की मिसाल आपने सुनी होगी कि जब जब इसी तरह माल इकट्ठा किया जा रहा था तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अपने घर में सारा माल छोड़ा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि बाकी क्या छोड़ा है, तो आप हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने फरमाया कि मैं अल्लाह और उसके रसूल का नाम छोड़ कर आया। ये जज्बे की बात होती है, ये हक की राह पर चलने की बात होती है, अल्लाह और अल्लाह की रज़ा खुशनुदी हासिल करने का जज्बा होता है कि जो हमें जहाद की तरफ लेकर जाता है। तो बेटा आज के हमारे इसका हमारे यही इसका है कि बहुत सारी सूरतें आ जाती हैं और आज के हमारे लेक्चर का हासिल कलाम यही है कि जहाद की अहमियत और फजीलत कितनी है अल्लाह और उसके रसूल की नज़र में और हमारे दीन की रूह से। बेटा आज का लेक्चर हमारा यहीं पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर के साथ आपके सामने फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।